Hello everyone, so welcome to logicpathshala. So आज की बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है जिसमें हम करने वाले हैं महत्वपूर्ण सीमा रेखाएं, जो भी इंटरनेशनल इंपॉर्टेंट बाउंड्रीज़ हैं पूरे वर्ल्ड में, उनको हम लोग कवर अप करेंगे बिकॉज एग्जाम में देखा गया है कि यहाँ से क्वेश्चन बहुत बनता है। ठीक है, तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इसको हम अच्छे से कवर करेंगे। तो जो भी बॉर्डर लाइंस हैं वो कौन सी countries के बीच में है, उसके साथ उसका मैप हम लोग स्टडी करेंगे एंड क्या उसके फीचर्स हैं, ठीक है, उसके बारे में हम लोग क्या एक्स्ट्रा फैक्ट याद कर सकते हैं, और ये सारी चीज़ें हम लोग बिल्कुल अच्छे से लर्न करेंगे। सो अगर आप डायरेक्ट याद करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं, वरना मैं आपको बहुत ही इजी मेमोरी tricks यहाँ पर बताऊंगी ताकि आप लोगों को दिक्कत ना पड़े एग्जाम में। और उसके बाद कुछ रिवीजन क्वेश्चंस भी करेंगे कि एग्जाम में इस टॉपिक से कैसे क्वेश्चन बनते हैं। ठीक है, तो काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पर कवर अप करेंगे, तो बने रहेगा वीडियो में। और वीडियो पसंद आए तो क्या करना है, बिल्कुल लाइक ज़रूर करें वीडियो को अगर आपको अच्छी लगे, then please share the video and also अगर आपने Subscribe नहीं किया हो तो then do the subscribe logic pathshala. So चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इंपॉर्टेंट क्लास को। ठीक है, सबसे पहले हम लोग जो भी इंटरनेशनल लाइन है उसके बारे में पढ़ लेते हैं, फिर मैप अच्छे से स्टडी करेंगे। देखो, सबसे पहले लाइन है मैकमोहन लाइन, जो कि चाइना और इंडिया के बीच में है। जो बॉर्डर लाइन है चाइना और इंडिया का, वो मैकमोहन लाइन बोलते हैं। ये जो लाइन ड्रॉ की गई थी, ये लाइन किसने तैयार की थी, तो सर हेनरी मैकमोहन के द्वारा इसको तैयार किया गया था 1914। तो इसलिए इनके नाम पर ही ये लाइन हो गई मैकमोहन लाइन। ठीक है, कभी-कभी ये इनका नाम भी एग्जाम में पूछ लेते हैं। ओके, तो याद कैसे करें, वैसे तो आप लोग इसको तो डायरेक्ट ही याद कर सकते हो, बट फिर भी चलिए थोड़ी सी ट्रिक देख लेते हैं। देखो, आजकल आपने देखा होगा कि इंडिया ने चाइना की कितनी सारी एप्लीकेशंस बंद कर दी, कितने प्रोजेक्ट भी बंद करे हैं, क्योंकि इंडिया का चाइना के साथ जो है वो अब इतना मोह नहीं रहा पहले जैसा, है ना, पहले जैसा था, बट अब इतना मोह नहीं रहा। तो मैक मोह में मोह, मोहन में मोह आ रहा है, तो यहाँ से आप थोड़ा सा हिंट ले सकते हैं। अब चलते हैं हम लोग मैप पे। ठीक है, देखो यह है इंडिया का स्टेट कौन सा है, देखो ये अरुणाचल प्रदेश और इधर भूटान आ गया, और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो पूरा बॉर्डर लाइन है, ठीक है, ये रेड कलर से, ये कौन सी लाइन है, this is the McMahon line. अब एक कंफ्यूजन स्टूडेंट्स को होता है बिकॉज एक मैकमोहन लाइन है और एक एलएसी है, तो ध्यान रखिएगा एलएसी क्या है, LAC is line of control, जो कि इंडिया और चाइना का बॉर्डर नहीं है, ये सिर्फ वो पार्ट है जो कि एक तरीके से आप कह सकते हो कि ऑक्यूपाइड वाला पार्ट है। ठीक है, तो इसका जो बॉर्डर है इसको हम बोलते हैं एलएसी, और जो इंडिया और चाइना का बॉर्डर हो, शेयर होता है उसको हम क्या बोलते हैं, मैकमोहन लाइन। ठीक है, तो इसलिए मैंने आपको ये दोनों चीज़ें क्लियर करी हैं। इसके बाद very important line that is the Radcliffe line, जो कि इंडिया और पाकिस्तान के बीच में लोकेटेड है। ये जो विभाजन हुआ था, पार्टीशन हुआ था और इससे क्या हुआ था, ईस्ट और वेस्ट पाकिस्तान फॉर्मेशन हुआ था, ठीक है। और ये डेमोक्रेट्स करता है by the sir sir Cyril Radcliffe, ठीक है। इनके द्वारा इसको क्या किया था, पार्टीशन किया गया था। सो इनका नाम ध्यान रखिएगा। अब याद कैसे करेंगे, देखो वैसे डायरेक्ट याद करो इसको भी, क्योंकि ये कुछ ऐसी लाइंस हैं जो आपको डायरेक्ट याद होनी चाहिए बिल्कुल, ठीक है। बट कुछ होता है ना बहुत डिफिकल्ट होता है, उसको हम लोग याद कर लेंगे, चलो कोई बात नहीं। और हम लोग ऐसा ट्रिक ही इस चीज़ को ले रही हैं, तो प्लीज़ कोई इसको बिल्कुल सीरियस नहीं लेगा। इंडिया पाकिस्तान के बीच में आपने देखा होगा बहुत लड़ाई झगड़ा बहुत चलता रहता है, कभी इधर से मिसाइल जा रही है, कभी इधर से अटैक हो रहा है, कभी उधर से अटैक हो रहा है। तो पाकिस्तान इंडिया के लिए ना खतरा बनता जा रहा है धीरे धीरे करके। और आपने देखा होगा कि जो खतरा है उसको कौन से कलर से शो करते हैं, उसको रेड कलर से शो करते हैं, ठीक है, कि भाई डेंजरस है, है ना। तो रेड से क्या हो जाएगा, रेड क्लिफ लाइन हो जाएगा, जो कि इंडिया और पाकिस्तान के बीच में है। रेड क्लिफ लाइन देखो डिवाइडेड हुई थी तीन पार्ट में, तीन पार्ट इसके बने थे, वेस्ट पाकिस्तान, इंडिया और ईस्ट पाकिस्तान। लेकिन 1971 में क्या हुआ था, जो बंगाली पीपल हैं जो ईस्ट पाकिस्तान में रहते थे, उन्होंने रिबेल किया अगेंस्ट वेस्ट पाकिस्तानी रूलर्स के, और एक न्यू कंट्री यहाँ पे निकल के आई, बांग्लादेश। तो ये बॉर्डर वैसे इंडिया पाकिस्तान के साथ साथ बांग्लादेश भी आप कह सकते हो, ठीक है। ये जो लाइन सेपरेट करती है वो इंडिया और ईस्ट पाकिस्तान को सेपरेट करती है, और जो वेस्ट पाकिस्तान था ना आ, वो क्या हो गया, बांग्लादेश बन गया। और प्रेजेंट टाइम में जो बॉर्डर है वो इंडिया और बांग्लादेश के बीच में आप कह सकते हैं। ये हिंदी में है उसी का ही पार्ट, थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन था इसलिए मैंने आपको समझा दिया। देखो ये है पाकिस्तान का साथ बॉर्डर और ये इंडिया का बांग्लादेश के साथ लगता है बॉर्डर, ठीक है। तो इसको आप क्या बोलेंगे, रेड क्लिफ लाइन बोलेंगे। अब देखो यहाँ पे भी हम लोग एक डिफरेंस समझेंगे। रेड क्लिफ लाइन जो कि इंडिया पाकिस्तान का बॉर्डर बनाती है, ठीक है, लेकिन जो पाकिस्तान कश्मीर ऑक्यूपाइड ये एरिया है पाकिस्तान ने जो ऑक्यूपाई कर रखा है, यहाँ जो बॉर्डर होता है वो क्या है, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल, ठीक है, लाइन ऑफ कंट्रोल, ठीक है, लाइन ऑफ कंट्रोल है, यहाँ पर ध्यान रखिएगा इस चीज़ को, ओके। ये दोनों चीज़ें आप लोगों को डिफरेंस पता होना चाहिए। इसके बाद वेरी इंपॉर्टेंट, जो कि बहुत ज़्यादा क्या होता है कंफ्यूज होते हैं इसमें स्टूडेंट्स, क्योंकि ये नाम क्या है देखो इसका, पाक स्ट्रेट, पाक जल डमरू मध्य। अब नाम से ऐसा लगता है ना पाक यानी पाकिस्तान होगा, बट ऐसा कुछ नहीं है। ये लाइन इंडिया और श्रीलंका के बीच में देखो कोई लाइन खींची हुई नहीं है, बट एक तरीके से हम ये बोल सकते हैं कि आ, ये पार्टीशन करता है दो countries को, इसलिए हमने इसको लाइन बोल दिया। कोई ऐसा आपको दिखेगा नहीं कि हाँ पाकिस्तान और वो आ, चलो वो तो बॉर्डर बना रखा है, बट कुछ ऐसी चीज़ें हैं जैसे आपने देखा होगा लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड लाइंस होती हैं, कोई खिंची थोड़ी ना है। ये सिर्फ हमने स्टडी के लिए इसको आ, आसान करने के लिए कि ग्लोब की स्टडी आसान हो सके, इसके लिए हमने इसको माना है ऐसा, ठीक है। तो इंडिया और श्रीलंका में के बीच में से कोई लाइन नहीं बनी हुई है, ठीक है, बट ये इसका आप कह सकते हो कि दोनों countries का बॉर्डर आप बोल सकते हो, पाक स्ट्रेट।
पाक स्ट्रेट इंडिया की कौन से स्टेट? तमिलनाडु और श्रीलंका का डिस्ट्रिक्ट है मन्नार, इनको सेपरेट करता है, ठीक है। आ, उसको देख ले, आ, देखो मैप में देख लो, ये जो आप देख सकते हो रेड कलर का, ये पूरा क्या है, पाक स्टेट, इधर इंडिया है और इधर आपका श्रीलंका है। याद कैसे करेंगे, देखो पाक, पाक का मतलब क्या होता है, एक तरीके से आप इसको शांति से रिलेट कर सकते हो, ठीक है। अब याद कैसे करेंगे, देखो इंडिया में हमारे भगवान श्री राम जी जो थे वो श्रीलंका गए थे, क्योंकि वहाँ पे भाई रावण को मारना ही था, और जब रावण को मार दिया तो, तो वहाँ पे शांति हो गई थी, ठीक है। तो जब श्रीलंका गए कौन, राम जी, तो इंडिया से श्रीलंका गए शांति स्थापित करने के उद्देश्य से, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, पाक संधि हो जाएगी, ठीक है। इसके बाद है ड्यूरेंट रेखा, जो कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के आ, को अलग करती है। It is the result of an agreement हुआ था एक सर मोर्टिमर ड्यूरेंट के बीच में और आ, जो अफगानिस्तान के आ, शासक थे उस टाइम पे अब्दुल रहमान खान, 1893 में हुआ था ये एग्रीमेंट, और उसी एग्रीमेंट का ये रिजल्ट है कि ये जो रेखा है वो आ, जो बॉर्डर है वो बन गया पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच में, ठीक है। याद कैसे करेंगे, देखो पाकिस्तान में ना बहुत सारी क्या फैल रही हैं, अफवाहें फैल रही हैं, किस चीज़ को लेके, डर को लेके, ठीक है, कि ऐसे लोग डरे हुए हैं, वैसे हो गया, ये हो गया, तो बहुत सारी अफवाह फैल रही हैं डर को लेके। तो डर से डूरंड हो जाएगा, अफवाह से अफगानिस्तान हो जाएगा, और कहाँ पे फैल रही हैं, पाकिस्तान में, ठीक है। मैप में देख लेते हैं, देखो यहाँ पे पाकिस्तान है और ये जो सारी, ये जो पूरा बॉर्डर बनना है अफगानिस्तान के साथ जहाँ तक भी, ये कौन सा बॉर्डर हो गया, ये हो गया अफगानिस्तान और पाकिस्तान का बॉर्डर, जिसको हमने क्या बोला, ड्यूरेंट लाइन। क्लियर है ये। अगला हिंडनबर्ग लाइन जो कि पोलैंड और जर्मनी के बीच में है, और it was a German defensive line in French territory during world war first. जब पहला वर्ल्ड वॉर चल रहा था तो उस समय जो जर्मन थे उन्होंने एक डिफेंसिव लाइन बना दी थी कि वो अपने फ्रांस से क्या कर सकें, भैया अपने आप को बचा सकें। तो एक डिफेंसिव लाइन बनाई गई थी किस टाइम पे, वर्ल्ड वॉर के टाइम पे, जब पहली चल रही थी वर्ल्ड वॉर, ठीक है। याद कैसे करेंगे, देखो याद करने का तरीका बहुत अच्छा है इसका। देखो जर्मनी से हम लोग क्या निकाल सकते हैं, मनी। मनी को क्या करते हैं ना लोग, मनी को हाइड करके रखते हैं, छुपा के रखते हैं। अगर छुपा के नहीं रखेंगे तो क्या होगा, उनकी पोल खुल जाएगी कि उनके पास इतना सारा पैसा है, रेड पड़ जाएगी उन पे, है ना। तो मनी को लोग क्या करते हैं, छुपा के रखते हैं, जो ब्लैक मनी रहता है। तो जर्मनी पोल से पोलैंड और हाइट से हिंडनबर्ग हो जाएगा, ठीक है। अच्छे से बिल्कुल याद हो गया। चलो अब हम मैप देखते हैं। देखो this is the Poland, this is the Germany, and ये जो रेखा बनी है, ये आपको जो दिख रही है, ये ये कौन सी लाइन है, ये लाइन है आपकी हिंडनबर्ग लाइन। क्लियर। चलिए अगला क्वेश्चन, सॉरी अगला देखो कौन सी लाइन है, मैगिनॉट लाइन, मैजिनॉट जिसे आप बोल सकते हैं, जर्मनी और फ्रांस के बीच में है। इट ये भी डिफेंसिव लाइन है एट द फ्रेंच बॉर्डर की तरफ से towards Germany before world war second. उससे पहले फ्रांस की सीमा पर जर्मनी की तरफ से एक डिफेंसिव लाइन बनाई गई थी कि भैया एक तो डिफेंसिव लाइन होनी चाहिए ताकि हम अपना बचाव कर सकें, ठीक है। याद कैसे करेंगे, देखो फ्रांस में ना आप ऐसे याद कर सकते हो कि फ्रांस में मैगी, मैगी नॉट से हम लोग मैगी बनाएंगे। फ्रांस में मैगी बहुत महंगी मिलती है भैया, हमें नहीं पता क्यों मिलती है, हमने तो ट्रिक बना दी। काफ़ी सारी मनी लग जाती है उसको ख़रीदने में। तो फ्रांस में मैगी यानी मैगी नॉट और मनी लग जाती है, इससे जर्मनी याद हो जाएगा, ठीक है। रिवीजन करेंगे तब आपको समझ आ जाएगा, बहुत ईजी टॉपिक रहेगा ये आप लोगों के लिए अगर आपने अच्छे से पढ़ लिया। सो देखो ये है जर्मनी, ये है फ्रांस, और ये आपको जो रेड कलर से लाइन दिख रही है ये कौन सी लाइन है, ये आपकी लाइन हो जाएगी मैगिनॉट लाइन, ठीक है, ध्यान रखिएगा। उसके बाद एक और लाइन पढ़ेंगे फ्रांस और जर्मनी में, वो भी आपको याद रखनी है, उसके अभी देखते हैं। अगली लाइन देखो क्या है, अगली लाइन है मैननेरहाइम लाइन, मैननेरहीम लाइन, ठीक है, जो कि रशिया और फिनलैंड के बीच में है। फिनलैंड ने बिल्ड किया था इसे as a defensive line against the Soviet Union, यानी रशिया से बचने के लिए। जब वर्ल्ड वॉर सेकेंड चल रही थी उस टाइम पे विंटर वॉर थी, तो फिनलैंड ने अपने आप को बचाने के लिए डिफेंसिव लाइन बनाई थी, ठीक है। अब याद कैसे करें भाई, देखो फिनलैंड आपको पता है कि ये वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स में टॉप पर रहा, यानी फिनलैंड में लोग बहुत ज़्यादा खुश रहते हैं क्योंकि ये बार बार टॉप पर ही रहता है। सो फिनलैंड के जो मैन है ना, हम ऐसा कह रहे हैं वो रूसते नहीं है। क्या नहीं होते वो, रूसते नहीं हैं, क्योंकि वहाँ पे खुशहाली है तो वहाँ के लोग खुश रहते हैं। तो रूस से क्या हो जाएगा, रशिया, मैन से मैनहुरेम हो जाएगा, और फिनलैंड में तो खुशहाली से आपको याद रहेगा, ठीक है। देख लेते हैं भाई इसको। देखो यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो बॉर्डर दिख रहा है आपको, ये जो रेड कलर से पूरा क्या है, मैनर्हेम लाइन, इधर फिनलैंड है, इधर सोवियत यूनियन है यानी रशिया है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट लाइन देखिए कौन सी है, ऑर्डरनीस लाइन, जो कि पोलैंड और जर्मनी के बीच में है। ये लाइन डिफाइंस करती है border between the Germany and Poland after the world war second, ठीक है। जब वर्ल्ड वॉर सेकेंड हो गया उसके बाद ये एक तरीके से बॉर्डर बन गया, एक तरीके से बाउंड्री बन गई, और यहाँ पे दो रिवर्स हैं, एक है ऑर्डर और एक है नीस। तो ये दोनों रिवर्स का जो किनारे हैं, जो बैंक्स हैं, वहाँ पे ये बिल्कुल लाइन है, बिल्कुल लोकेटेड है, ठीक है। अब देखो याद कैसे करेंगे। <clears throat> देखो जर्मनी से हम लोग ने क्या निकाला था, मनी, तो यहाँ से भी हम लोग मनी निकालेंगे, पोलैंड से हम लैंड निकालेंगे, ठीक है। तो जिन लोगों के पास बहुत पैसा होता है, बहुत लैंड होता है, उनके पास पावर होती है, वो लोग ऑर्डर देते रहते हैं हमेशा, है ना। दूसरे लोगों को अपने आप से कम समझते हैं तो इसलिए वो ऑर्डर देते रहते हैं। तो ऑर्डर से ऑर्डर नीस लाइन हो जाएगा, किस किस के बीच में है, पोलैंड और जर्मनी के बीच में। देखो मैप में देखो, यहाँ पे देखो पोलैंड है, जर्मनी है, देखो ये ऑर्डर रिवर है और यहाँ पे नीस रिवर है। बिल्कुल इसके किनारे पर ये जो लाइन आ रही है ये कौन सी लाइन है, ये लाइन है आपकी ऑर्डर नीस लाइन, ठीक है। क्लियर हो गया ये बिल्कुल अच्छे से। नेक्स्ट देखो सिगफ्रीड लाइन, जो कि फ्रांस और जर्मनी में। इससे पहले हमने कौन सी पढ़ी थी, मैगिनॉट लाइन भी पढ़ी थी, ठीक है।
ये एक तरीके का एक्सटेंशन है हिंडनबर्ग लाइन का। जो हिंडनबर्ग लाइन थी आप उसका कह सकते हो कि एक्सटेंशन उसका और ज़्यादा विस्तार रूप इसको बोल सकते हैं, ठीक है। याद कैसे करें, देखो ऐसे याद कर सकते हैं कि जर्मनी और जो फ्रांस है ना, वो एक दूसरे को क्या करते रहते हैं, सीज करते रहते हैं, मतलब एक दूसरे को आ, या फिर आप कह लो फ्रीज करते रहते हैं, रोकते रहते हैं। ऐसा आप याद करने के लिए ट्रिक का यूज़ कर सकते हो, ठीक है। लोकेशन हम लोग इसको देख लेते हैं। देखो पहले हम लोगों ने ग्रीन वाली लाइन करी थी, ये कौन सी थी, मैगिनॉट लाइन, और ये जो रेड आप देख रहे हो डार्क कलर में, ये कौन सी लाइन है, ये आपकी सीगफ्रीड लाइन है, ठीक है। दोनों लाइन आपको ध्यान रखनी है, जर्मनी और फ्रांस के बीच में है। इसके बाद आती है नीली रेखा, या जो कि हम ब्लू लाइन बोलते हैं, ये लेबनान और इसराइल के बीच में है। बॉर्डर क्रिएट किया गया था बाय द यूनाइटेड नेशंस के द्वारा ऑन द सेवेंथ जून 2000 में, फॉर द पर्पस ऑफ कि इसराइल ने किस पर्पस को लेके कि इसराइल पूरी तरीके से लेबनान से हट गया, ये दोनों अलग countries बन गए, तो इसी पर्पस को लेके एक लाइन बना दी यूनाइटेड नेशंस ने, ठीक है। याद कैसे करें भाई इसको, तो देखो रॉयल कलर क्या होता है, देखो इसराइल से हम लोग थोड़ा सा रॉयल बनाएंगे, रॉयल रॉयल, ठीक है। तो रॉयल कलर हम कहते हैं ना कि ब्लू पहनना चाहिए, रॉयल लुक लगता है, नॉन ब्लू नहीं चलेगा रॉयल के लिए, ठीक है। तो लेबनान में नॉन आ रहा है और ब्लू से ब्लू लाइन हो जाएगा, ठीक है। तो ये कौन सी हो गई, लेबनान और इसराइल हो गई। लोकेशन देख लेते हैं, देखो ये लेबनान है, ये इसराइल है, और ये जो ब्लू कलर की आपको लाइन दिख रही है that is the blue line, ठीक है। बिल्कुल क्लियर हो गया टॉपिक। चलिए इसके बाद है ग्रीन लाइन, जिसको यूएन बफर जोन भी कहते हैं और इसको एटीला लाइन भी कहते हैं, सभी इसके नाम है, किसी भी नाम से पूछ सकते हैं। ये रिपब्लिक ऑफ साइप्रस और जो टर्किश वाला एरिया है साइप्रस का, उनके बीच में है, ठीक है। तो <clears throat> ये जो लाइन थी ये 1964 में इसको स्टेबलाइज किया था बाय द यूनाइटेड नेशंस ने, फिर इसको 1974 में एक्सटेंड किया गया विखंड, और इसको आ, मतलब जब 1964 में तो स्थापित हुआ, जब 1974 का युद्ध हुआ था उसके विराम के बाद 1974 में इसको बढ़ाया गया, ठीक है। याद कैसे करेंगे, देखो लोकेशन देख लेते हैं एक बार इसकी। यहाँ पे आप देख रहे हो ये जो लाइन है, ठीक है, ये आपका कौन सा हो गया, सेल्फ डिक्लेयर्ड टर्किश, इन्होंने अपने आप को बोल दिया है कि रिपब्लिक ऑफ नॉर्दर्न टेल साइप्रस है हम, और इधर हो गया आपका साइप्रस, टर्किश साइप्रस, ठीक है। सो याद कैसे करेंगे इसको कि किस किस के बीच में, देखो गले में क्या होता है ना, गले में अगर कुछ अटक रहा है, ठीक है, अटक से अटीला हो जाएगा, अटीला लाइन हो जाएगी, ठीक है। या आपको बफर हो रहा है, बफर का मतलब कि जैसे गड़गड़ाहट सी होती है ना, ड्राई कफ हो जाता है, इस तरीके से हम इसको करते हैं तो बफर जोन हो जाएगा। तो आ, क्या बोलते हैं डॉक्टर कि सिरप पियो, है ना, गले में कुछ प्रॉब्लम होती है तो सिरप दे देते हैं ना पीने के लिए, तो सिरप से साइप्रस हो जाएगा। और वो सिरप कैसा है, वो सिरप का कलर ग्रीन रंग का है। आपने देखा ना सिरप्स के कलर कोई ग्रीन, कोई रेड, कोई ब्लू, पता नहीं कैसे कैसे होते हैं। तो हमने माना कि हमारा जो सिरप है उसका कलर ग्रीन है, तो ग्रीन से हम ग्रीन लाइन याद कर लेंगे, ठीक है। तो ये सारी इंपॉर्टेंट लाइंस थी। अब कुछ पैरेलल लाइंस हैं जो पूछी जाती हैं तो उनको पढ़ते हैं। सबसे पहले देखो सेवनटीन्थ पैरेलल यानी सेवनटीन समांतर लाइन जो है वो साउथ वियतनाम और नॉर्थ वियतनाम को अलग करती है। 1976 में इसको आ, मतलब जब वियतनाम के एकीकरण के बाद ये वैसे इररेलिवेंट हो गई थी, ठीक है। याद कैसे करेंगे, देखो उत्तर साउथ मतलब भाई साउथ में नाम कर लो जाके या नॉर्थ में नाम नाम करो, ठीक है। मैंने क्या बोला कि साउथ में जाके नाम कर लो या नॉर्थ में जाके, मतलब जो भी करो ना, लेकिन जो काम करो ना वो साफ़ सुथरा होना चाहिए, अच्छा होना चाहिए। सुथरा से सत्रह बनाओ और नाम से वियतनाम बनाओ, तो याद हो जाएगा ना कि सत्रह सुथरा नाम से वियतनाम, ठीक है। लोकेशन एक बार देख लेते हैं मैप में। देखो ये नॉर्थ वियतनाम है, ये साउथ वियतनाम है, ये जो लाइन जा रही है सेवनटीन्थ पैरेलल लाइन, ये इन दोनों के बीच में लोकेटेड है, ठीक है। बहुत पूछे जाते हैं लाइंस, इसलिए ध्यान रखिएगा। इसके बाद है ट्वेंटीथ पैरेलल लाइन जो कि लीबिया और सूडान के बीच में है। It is located at the twentieth northern latitude. देखो लैटिट्यूड वाली लाइंस आपने देखी होंगी इस तरीके से होती हैं, ठीक है, और लॉन्गिट्यूड आपको ऐसे मिलेंगी, ठीक है। ये कोई खींची नहीं है, ये इमेजिनरी लाइंस हैं और एक तरीके का लीबिया और सूडान का बॉर्डर बनाती हैं। अब याद कैसे करेंगे, देखो सूडान के जो लोग हैं ना वो बस क्या करते रहते हैं, लीव ही लेते रहते हैं, मतलब काम नहीं कर रहे हैं सूडान के लोग, बस लीव लिए जा रहे हैं, छुट्टी लिए जा रहे हैं। तो बस से बीस होगा, लीव से लीबिया हो जाएगा। और कौन से लोग लीव ले रहे हैं, सूडान के जो लोग हैं। लोकेशन देखो लीबिया सूडान, और आप देख सकते हो कि इनका जो ये बॉर्डर बन रहा है ये ट्वेंटीथ जो है वो क्या है, पैरेलल लाइन है। उसके बाद है ट्वेंटी सेकेंड पैरेलल लाइन यानी बाईसवीं पैरेलल लाइन जो है वो इजिप्ट और सूडान के बीच में, यानी मिस्र और सूडान के बीच में है। <clears throat> तो जो ये लाइन है ये एक बॉर्डर है सूडान और इजिप्ट का, इसे याद कर सकते हैं। और याद कैसे करेंगे, देखो <clears throat> याद करना बहुत इजी है, टू प्लस टू करना बहुत इजी होता है ना, तो टू प्लस टू करना बहुत इजी है। तो एकदम से काम क्या हो जाता है, डन हो जाता है। तो सूडान से डन हो जाएगा, ईजी से इजिप्ट हो जाएगा, टू प्लस टू यानी। सो इसका बॉर्डर देखो यहाँ पे इजिप्ट है और ये है सूडान, और ये जो लाइन जा रही है कौन सी लाइन है, ट्वेंटी टू पैरेलल लाइन, ठीक है। इसके बाद है देखो ट्वेंटी फिफ्थ यानी पच्चीसवीं पैरेलल लाइन जो कि मॉरिटानिया और माल माली के बीच में है। तो इसे इजी याद कर लेंगे। देखो एम से मॉरिटानिया और एम से माली, तो 25 एम एम की ये लाइन है, ऐसे बना लो, ठीक है, तो ताकि हमें थोड़ा सा हिंट मिल जाए। इसके बाद है थर्टी फर्स्ट पैरेलल लाइन, बहुत इंपॉर्टेंट है, ईरान और इराक से जाती है।
ये दोनों का मतलब एक तरीके से आप कह लो कि यूएस की जो स्टेट है लुइसियाना और मिसिसिपी, उन राज्यों के बीच भी ये सीमा बनाती है, ठीक है। बट आपको ईरान और इराक याद करना है। अब इसको कैसे याद करेंगे, देखो थर्टी फर्स्ट जब हम लिखते हैं और जब हम आई लिखते हैं तो थोड़ा सा इन दोनों में आपने देख रहा हो, देख रहे होंगे ना, इन दोनों में थोड़ी थोड़ी सिमिलर है। फर्स्ट और आई एक दूसरे एक जैसे लगते हैं बनाने में, ठीक है। तो आई से इराक हो जाएगा और आई से ईरान हो जाएगा, ठीक है। मैप में हम लोग एक बार देख लेते हैं, ये इराक है और इधर ईरान है, तो इस तरीके से यहाँ से एक लाइन जाती है, ठीक है। और ये कौन सी लाइन है, ये है थर्टी फर्स्ट पैरेलल लाइन। इसके बाद है thirty eight parallel line, very important, South Korea और नॉर्थ कोरिया के बीच में है। ये एक तरीके से दोनों को अलग करता है, साउथ कोरिया को नॉर्थ कोरिया से, ठीक है। याद कैसे करेंगे, देखो साउथ कोरिया और नॉर्थ कोरिया वाले क्या करते हैं ना, एक दूसरे से अड़ते रहते हैं कि हम अच्छे हैं, हम अच्छे हैं, हम अच्छे हैं, ठीक है। तो अड़ते और अड़तीस, ओके, अच्छे से याद हो गया बिल्कुल। मैप में एक बार देख लेते हैं, this is the North Korea and this is the South Korea. आप यहाँ पे लाइन देख सकते हैं, ये कौन सी लाइन है, थर्टी एट्थ पैरेलल लाइन, ओके। इतनी सारी चीज़ें क्लियर हो रही हैं, बहुत अच्छे से क्लियर हो रही होंगी क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। उसके बाद है very important forty ninth parallel line जो कि यूएसए और कनाडा के बीच में है। सो <clears throat> अमेरिका और ब्रिटेन ने देखो एक संधि करी थी, एक ट्रीटी करी थी जिसका नेम था ओरेगॉन ट्रीटी, 1846 में करी थी। तो उन्होंने 20 year of joint occupancy of the Pacific North West इसको समाप्त कर दिया था, ठीक है, इस ट्रीटी के बाद। और ये लाइन जो बन गई थी यूएसए और कनाडा के बीच में। याद बहुत अच्छा है इसका, देखो यूएसए का हम लोग ले रहे हैं यू, कनाडा का हमने लिया सी। अब इन दोनों के बीच में लाइन है तो फिर यहाँ पे भी लाइन बना दो और यहाँ पे भी लाइन बना दो, क्या बन गया ये 49 बन गया ना। तो बस फोर्टी नाइन्थ पैरेलल लाइन जो है वो यूएसए और कनाडा के बीच में है। देखो लोकेशन देखो, इधर यूएसए है और ये है कनाडा, ठीक है। ये जो लाइन जा रही है आप देख रहे हो बिल्कुल इसके बॉर्डर से लग के जा रही है, यहाँ से देखो ये लग रहा है ना बिल्कुल बॉर्डर से, कौन सी है फोर्टी नाइन्थ पैरेलल लाइन जो कि यूएसए और कनाडा के बीच में है। चलो अब लोग हम रिवीजन कर लेते हैं बिकॉज जो भी इंटरनेशनल बॉर्डर्स थे वो कंप्लीट हो गए हैं, ठीक है। आप इसके अलावा कुछ भी याद करने की कोई ज़रूरत नहीं है बिकॉज यही आप लोगों से पूछे जाएंगे। तो एक बार रिवाइज कर लेते हैं। तो पूछा है मैकमोहन लाइन भारत और कौन सी कंट्री को डिवाइड करती है। तो हमने याद कैसे करा था, देखो कि इंडिया और किसके बीच में, चाइना के बीच में। अब मोह नहीं रहा तो भाई क्लियर हो गया, इंडिया और चाइना के बीच में है कौन सी लाइन, मैकमोहन लाइन। इसके बाद है कौन सी लाइन अफगानिस्तान और पाकिस्तान को अलग करती है। तो क्वेश्चन देखना कि कैसे बन रहे हैं, ऐसे ही एग्जाम में बनेंगे। तो पाकिस्तान में अफवाह फैली थी ना, किस बात की, कि वहाँ के लोगों में बहुत ज़्यादा डर है, ये अफवाह फैल रही है पाकिस्तान में, तो डर से क्या हो गया, डूरंड लाइन हो गया। क्लियर? तो पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच में डूरंड लाइन है। इसके बाद है इसराइल और लेबनान के बीच में कौन सी रेखा है, तो कैसे हमने याद किया था, देखो इसराइल से हमने क्या बनाया था, रॉयल, और रॉयल लुक कैसे आता है, जब आप ब्लू कलर पहनोगे, ठीक है, देखा होगा ना रॉयल ब्लू कलर कोई कहते हैं, ब्लू रॉयल कलर होता है, तो इसलिए इनके बीच में कौन सी लाइन है, ब्लू लाइन है। ओके, उसके बाद है देखो मैजिनॉट या मैगीनॉट इसे बोल लो अपने सहूलियत के लिए, पढ़ने के लिए या ट्रिक के लिए, कि कौन सी दो कंट्रीज़ को विभाजित करती है। तो हमने क्या बोला था कि मैगी बहुत महंगी है, मनी खर्च करनी पड़ती है। कहाँ पे महंगी थी, फ्रांस में महंगी थी, है ना। तो ये कौन कहाँ पे है, फ्रांस और मनी से जर्मनी। तो ये रेखा किसके बीच में है, फ्रांस और जर्मनी के बीच में है। तो आप देख रहे होंगे कि बहुत ईजी हो रहा है याद करना। इसके बाद है फोर्टी नाइन पैरेलल लाइन, इसको मेडिसिन लाइन भी कहते हैं, ये कौन से कंट्रीज़ को अलग करती है। तो हमने कैसे कहा था, देखो फोर कैसे बना था, जब यू और उसमें एक लाइन बना दी थी। नाइन कैसे बना था, जब हमने सी में इस तरीके से बनाया था, तो यू से यूएसए हो जाएगा और सी से कनाडा हो जाएगा। तो ये लाइन जो है वो यूएसए और कनाडा के बीच में है। इसके बाद है नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया को कौन सी लाइन अलग करती है। तो हमने क्या पढ़ा था कि नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया वाले जो है ना वो अड़ते रहते हैं एक दूसरे से, मैं अच्छा हूँ मैं अच्छा हूँ, तो अड़ते से हमने अड़तीस बनाया था, तो थर्टी एट पैरेलल लाइन जो है वो इन दोनों के बीच में है। तो ये थे रिवीजन क्वेश्चन, आपको समझ आ गया होगा कि क्वेश्चन कैसे बन सकते हैं और ट्रिक से हमें कितना इजी हो गया। देखो क्वेश्चन सॉल्व करना बस एक सेकंड भी नहीं लग रही, हम आंसर ले आ रहे हैं। अब होमवर्क क्वेश्चन आप लोगों के लिए बताइएगा कि रशिया और फिनलैंड को कौन सी लाइन सेपरेट करती है और ऑर्डर लाइन कौन सी दो कंट्रीज़ को सेपरेट करती है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोगों के लिए दो क्वेश्चंस हैं। आई होप सो आप लोगों की ये वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग रही होगी और टॉपिक अच्छे से क्लियर हुआ होगा, ठीक है। टॉपिक में कोई प्रॉब्लम लगे या फिर टॉपिक आपको अच्छा लगे तो आप अपना फीडबैक भी मुझे दे सकते हैं और ऐसे इंपॉर्टेंट जो स्टैटिक जीएस के टॉपिक है उनको हम कवर अप जल्दी जल्दी करेंगे ताकि एग्जाम में आप लोगों को हेल्प मिले। तो चलिए आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो पे मिलूंगी इंपॉर्टेंट क्लास में। Thank you so much for watching this video.